समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने कहा है कि समाजवादी पार्टी द्वारा समाजवादियों और बहुजनवादियों के साथ गठबंधन के नतीजे भले ही अपेक्षा के अनुरूप ना रहे हो, लेकिन इससे ये ज़ाहिर हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ़ समाजवादी पार्टी ही हरा सकती है। पार्टी प्रमुख ने समाजवादी पार्टी के प्रांतीय सम्मेलन का उद्घाटन करने के बाद अपने संबोधन में कहा 2019 के लोकसभा चुनाव में समाजवादियों ने कोशिश की थी, ऐतिहासिक फैसला लिया था। देश के करोड़ों लोग सपना देख रहे थे कि बहुजन की ताकत एक साथ एक मंच पर खड़ी हो जाए, जो कभी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने देखा था। वर्ष 2019 में समाजवादियों ने त्याग करके उस सपने को साकार करने की कोशिश की थी। समाजवादी लोग चाहते थे बड़ी जीत हासिल हो, लेकिन जिस तरह से लोग सत्ता में हैं, उन्होंने हर चीज़ का दुरुपयोग किया और समाजवादी कामयाब नहीं हुए। उन्होंने कहा कि उसके बाद दोबारा समाजवादियों ने मिलकर वर्ष 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ा, जो दल उस समय भाजपा को हटाने के लिए संघर्ष कर रहे थे, उन सबको साथ लेकर उन्होंने एक मंच पर एक गठबंधन तैयार किया, लेकिन जीत नहीं पाए। लेकिन उन्होंने कहा कि वो ये कहना चाहते हैं कि 2019 और 2022 के प्रयोग ने और जिस तरह से कार्यकर्ताओं ने काम किया, भले ही अपेक्षित सफलता ना मिली हो, लेकिन समाजवादी लोग जान गए हैं कि भाजपा का मुकाबला अगर कोई कर सकता है, कोई उसे हरा सकता है, तो वह समाजवादी पार्टी है। अखिलेश ने समाजवादी पार्टी के अधिवेशन में न सिर्फ़ 2019 में बहुजन समाज पार्टी और 2022 में सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी समेत अन्य छोटे दलों के साथ हुए गठबंधन का ज़िक्र किया, बल्कि ये भी बताना चाहा कि कैसे समाजवादी पार्टी ने इन गठबंधनों के लिए उदार रुख अपनाया था। अखिलेश ने स्पष्ट रूप से माना कि BJP के खिलाफ चल रही ये सियासी लड़ाई उन्हें किसी पद तक पहुँचाने से इतर कुछ अलग ही महत्व रखती है। अपने तीसरे बयान में अखिलेश जब ये दावा कर रहे हैं कि BJP को सिर्फ़ समाजवादी पार्टी हरा सकती है, तो ये भी संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि भले ही विपक्षी एकता के लिए समाजवादी पार्टी तैयार दिख रही है, लेकिन वह UP में बिग ब्रदर की भूमिका के लिए भी इच्छुक है।